भारत के खिलाफ पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मैच 9 जून को दिल्ली में खेला जाएगा। इस मुकाबले से पहले भारतीय टीम को रोकने के लिए दक्षिण अफ्रीकी टीम मैदान पर जमकर पसीना बहा रही है। शुक्रवार को दक्षिण अफ्रीका की पूरी टीम ने दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में जमकर प्रैक्टिस की। दक्षिण अफ्रीकी कप्तान Temba Bavuma, Aiden Markram, Dwaine Pretorius, Keshav Maharaj, Tabraiz Shamsi के साथ कई दूसरे खिलाड़ियों ने नेट्स पर जमकर प्रैक्टिस की। सभी ने काफी देर तक मैदान पर जमकर पसीना बहाया। वहीं रोहित शर्मा और विराट कोहली की गैर मौजूदगी में केएल राहुल की अगुवाई वाली भारतीय टीम रविवार को दिल्ली पहुंचेगी, जिसके बाद वो भी मैदान पर प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे। इस सीरीज में भारत की ओर से कप्तानी की कमान केएल राहुल के पास है, वहीं ऋषभ पंत टीम के उपकप्तान हैं। वहीं भुवनेश्वर कुमार और दिनेश कार्तिक को छोड़कर टीम में ज्यादातर युवा खिलाड़ी हैं। ऐसे में केएल राहुल के सामने अनुभवी दक्षिण अफ्रीकी टीम बड़ी चुनौती दे सकती है। भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज को लेकर आप क्या सोचते हैं? क्या केएल राहुल की अगुवाई वाली भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ इस सीरीज में जीत हासिल कर पाएगी या नहीं? अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही स्पोर्ट्स जुड़ी खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें।